दोस्तों, अगर आप किसी भी प्रोडक्ट की dealership लेना चाहते हैं या agency लेना चाहते हैं तो आज का वीडियो पूरा देखिएगा। आज के वीडियो में मैं आपको ऐसे 5 distributorship बिज़नेस आइडियाज़ के बारे में बताऊंगा जो india के अंदर बहुत पॉपुलर हैं। दोस्तों, distributor होता है, उसका मेन काम होता है कि कंपनी से या जो भी मैन्युफैक्चरर है उससे प्रोडक्ट लेना और रिटेलर्स को सप्लाई करना। तो सबसे पहला distributorship बिज़नेस आइडिया है एफएमसीजी प्रोडक्ट का। एफएमसीजी का पूरा नाम होता है फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स। देखिए, ये ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिनको कम दामों पर तुरंत बेचा जाता है। इन सामानों का एक साधारण आदमी के जीवन में रोज प्रयोग होता है। जैसे आप दूध हो गया, चॉकलेट हो गया, ग्रोसरी के आइटम हो गए, सॉफ्ट ड्रिंक हो गई। अगर इनकी agency लेने के फ़ायदे के बारे में बात करूं तो इसमें रिटेलर को ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना पड़ता है। इसी के साथ इन प्रोडक्ट की डिमांड हमेशा बनी रहती है, क्योंकि छोटे-छोटे आइटम है जैसे दूध वगैरह है, इनकी डिमांड हमेशा बनी रहती है। तो अगर इस टाइप की आप agency लेते हो तो आपका business बहुत जल्दी ग्रो करता है। इसी के साथ आपको क्वांटिटी में माल बेचना होता है, क्वांटिटी में माल बिकता रहता है। अगर आप इस टाइप की एफएमसीजी की कोई distributorship लेना चाहते हो तो काफ़ी कंपनियां हैं, जैसे आईटीसी हो गई, ब्रिटानिया हो गई, कोलगेट हो गई, पार्ले हो गई, विप्रो हो गई इत्यादि, नेस्ले। तो दोस्तों, अगर आप किसी भी प्रोडक्ट की पर्टिकुलर जानकारी चाहते हैं, जैसे आईटीसी के ऊपर अगर मैं वीडियो बनाऊं तो मैं कंप्लीट वीडियो बना दूंगा, तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि एफएमसीजी के कौन से प्रोडक्ट पे या कौन सी कंपनी की distributorship आप लेना चाहते हैं और उस पे मैं कंप्लीट वीडियो बनाऊं। अब बात करते हैं, सेकंड है मेडिसिन का distributorship बिज़नेस आइडिया। दोस्तों, आज अपने भारत में काफ़ी कंपनियां हैं जैसे Cipla, doctor Reddy, Lupin, Sun Pharma, Aurobindo, इस टाइप की बहुत सी मेडिसिन बनाने वाली कंपनियां हैं या मेडिकल इक्विपमेंट बनाने वाली कंपनियां हैं। तो अगर आप मेडिसिन का wholesale का काम या distributorship लेते हो तो बहुत अच्छा मार्जिन मिलता है। इसी के साथ कस्टमर बेस बहुत ज़्यादा मिलता है। अगर आप किसी भी एरिया में इसकी agency ले लेते हैं तो आप काफ़ी अच्छी तरीके से एक्सपेंड कर सकते हैं। इसी के साथ मेरी राय ये होगी कि अगर आप मेडिसिन में जाते हो तो कम से कम 5 से 10 कंपनियों की distributorship ले लीजिएगा, क्योंकि अलग-अलग प्रोडक्ट, अलग-अलग साल्ट होता है जो मेडिसिन में, वो लगभग मेडिसिन का नाम अलग होता है, साल्ट अलग होता है, तो उसमें आपका मार्जिन अच्छा खासा बन जाता है अलग-अलग कंपनियों पे। अब आता है तीसरा, पेप्सी और कोको कोला का। दोस्तों, अगर इस टाइप की आप agency लेते हो पेप्सी और कोको कोला की तो बहुत अच्छा मार्केट है india के अंदर और काफ़ी अच्छी मात्रा में ये बिकते हैं। और गर्मियों के दौर में जैसे अभी जून, जुलाई, अगस्त में तो बहुत अच्छी मात्रा में इनकी सेल होती है। अब बात करते हैं फोर्थ फोर्थ है सीमेंट का। देखिए, आज काफ़ी डेवलपमेंट हो रहे हैं अपने अपने एरिया में, कंस्ट्रक्शन के business हो रहे हैं, फ्लैट्स बन रहे हैं, बिल्डिंग बन रहे हैं, तो सीमेंट का जो business है बहुत अच्छी तरह ग्रो कर रहा है। तो अगर आप सीमेंट की agency लेते हैं तो ये बहुत अच्छा साबित हो सकता है। अगर मैं सीमेंट कंपनियों की बात करूं तो अंबुजा सीमेंट की ले सकते हैं, अल्ट्राटेक की ले सकते हैं, श्री सीमेंट की ले सकते हैं, डालमिया, एसीसी, ऐसी काफ़ी सीमेंट की कंपनी है जो अपना नेटवर्क बढ़ाना चाहती है। इसी के साथ दोस्तों, इसके अंदर इन्वेस्टमेंट आपका जो सिक्योरिटी डिपॉजिट होती है वो 1-2 लाख होती है, और अगर पूरे सेटअप की बात करूं तो 5 से 10 लाख के बीच में आप सीमेंट की agency distributorship आराम से ले सकते हैं। इसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो भी बनाया है, तो मैं लिंक को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहां से जाके भी आप पूरा वीडियो देख सकते हैं। पांचवा आता है पेंट का। दोस्तों, पेंट का कारोबार बहुत अच्छा है और इसकी डिमांड काफ़ी रहती है, तो बहुत सी कंपनियां ऐसी है जो एक्सपेंड करना चाहती है। मुख्य कंपनियों की भारत में बात करूं तो एशियन पेंट हो गया, बर्जर पेंट हो गया, ने, नेरोलैक हो गया, निप्पॉन पेंट हो गया इत्यादि। तो दोस्तों, ये था पांच distributorship बिजनेस आइडियाज़ के बारे में। मैंने आ, आगे आने वाले वीडियो में wholesaler के बारे में भी बताया है, सीमेंट की agency, पेट्रोल पंप इत्यादि के भी बारे में बताया है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपका कुछ भी सवाल हो तो आप मेरे को कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं, या आप किस चीज़ की dealership लेना चाहते हैं और आपको पता नहीं है कि कैसे अप्लाई करें तो मुझे कमेंट से पूछ सकते हैं, मैं अप्लाई करने का तरीका बता दूंगा। धन्यवाद।